Hello friends, tech Bharti YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं निवास प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र या domicile certificate का ऑनलाइन आवेदन कैसे करें। जी हाँ, अगर आप भी यहाँ पे निवास प्रमाण पत्र या आवासीय प्रमाण पत्र बनवाना चाहते हैं तो इस वीडियो के माध्यम से पूरा कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कर दीजिए ताकि आपको हमारे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। अब निवास प्रमाण पत्र या आवासीय प्रमाण पत्र का ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल या डेस्कटॉप किसी भी ब्राउजर को ओपन कर देना है और यहाँ पे आपको लिखना है आर टी पी एस, फिर सर्च के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे फर्स्ट में यहाँ पे आर टी पी एस का वेबसाइट देखने को मिल जाता है, इस पर आप क्लिक करेंगे। तत्पश्चात यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखेंगे लोक सेवा को अधिकार की सेवाएं आता है, इसी में यहाँ पे सामान्य प्रशासन विभाग का जो ऑप्शन दिया जाए इस पर आप क्लिक करेंगे और उसके पश्चात यहाँ पे देख सकते हैं आवासीय प्रमाण पत्र का निर्गमन आता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे तीन स्तर देखने को मिल जाता है, आप जहाँ से बनवाना चाहते हैं उस पर क्लिक करेंगे। जैसे हम अंचल स्तर से बनवाना चाह रहे हैं तो यहाँ पे हम अंचल स्तर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और जैसे क्लिक करेंगे इस तरह का पूरा फॉर्म का प्रीव्यू खुलकर आ जाएगा, अर्थात यहाँ पे फॉर्म देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे दो तीन महत्वपूर्ण बातों पर ध्यान दीजिएगा, इसी के कारण ज़्यादातर लोग यहाँ पे आवेदन रिजेक्ट हो जाते हैं या फेल हो जाता है, अर्थात फाइनल सबमिट नहीं कर पाते हैं। नंबर वन, यहाँ पे जो फॉर्म का प्रीव्यू खुलकर आ रहा है इसको आठ मिनट के अंदर कंप्लीट करना है। अगर आप आठ मिनट से लेट करते हैं तो यहाँ पे फाइनल में जब वेरीफाई करने जाएंगे अर्थात आधार ओटीपी डालकर, तो वहाँ पे आपको एरर देखने को मिलता है। अगर आपको आठ मिनट के अंदर भरने में दिक्कत होता है तो आप एक बार इस पेज को पूरा पढ़ लेंगे, अर्थात यहाँ पे आपको देख लेना है कि कहाँ पे कौन सा डिटेल्स फिल करना है, वो पूरा डॉक्यूमेंट अवेलेबल कर लेना है। फिर यहाँ पे बैक जाना और उसके पश्चात पेज को ओपन करके पूरा जल्दी जल्दी इसको भर लेना है। अब यहाँ पे फॉर्म को कैसे भरना है तो इसके लिए यहाँ पे सबसे ऊपर में देखेंगे आ जाता है लिंक सेलेक्ट करने के लिए, तो आप यहाँ पे जो है महिला पुरुष उसको सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे आ जाता है अभिवादन, तो यहाँ पे अभिवादन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कोई अभिवादन नहीं, आपको सेलेक्ट करना है, यहाँ पे टाइटल नहीं लगाना है। उसके पश्चात यहाँ पे जिनका आप आवेदन करें उनका नाम इंग्लिश में लिखेंगे, फिर उनका नाम हिंदी में लिखेंगे, फिर उनके पिता का नाम इंग्लिश में लिखेंगे, फिर पिता का नाम हिंदी में लिखेंगे। ये सब कंपलसरी है। अब यहाँ पे चाहे महिला हो या पुरुष, सबका यहाँ पे माता पिता का नाम लिखना है, ठीक है। उसके पश्चात यहाँ पे देख सकते हैं माता का नाम आ जाता है, यानी यहाँ पे आपको इंग्लिश में डालना है, फिर हिंदी में डालना है। फिर यहाँ पे नेम ऑफ हस्बैंड आता है, यहाँ पे आप छोड़ सकते हैं। उसके पश्चात यहाँ पे देखेंगे आया था आवेदक का मोबाइल संख्या, अर्थात यहाँ पे जिनका आप आवेदन कर रहे हैं उनका मोबाइल नंबर डालेंगे, फिर उनका ईमेल आईडी डालेंगे। पहले ये कंपलसरी था, फिलहाल यहाँ पे कंपलसरी नहीं देखने को मिल रहा है। फिर यहाँ पे नीचे में आएंगे तो यहाँ पे आ जाता है राज्य सेलेक्ट करने के लिए, आपको यहाँ पे राज्य सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ पे जिला सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ पे अनुमंडल सेलेक्ट करना है और उसके पश्चात यहाँ पे देखेंगे प्रखंड सेलेक्ट करने का ऑप्शन है, आप यहाँ पे प्रखंड सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र से यहाँ पे ग्राम पंचायत सेलेक्ट करेंगे और नहीं तो शहरी क्षेत्र से है तो यहाँ पे देख लेंगे नगर निगम से है, नगर परिषद से है, नगर पंचायत से, जिससे उसको सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे वार्ड नंबर सेलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ गाँव या मोहल्ला का नाम सेलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ पे जो डाकघर आ जाता है अर्थात आपका पोस्ट ऑफिस है उसको सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे आपका पुलिस स्टेशन अर्थात थाना आ जाता है, आप इसको सेलेक्ट करेंगे। ये सब फिल करने के बाद यहाँ पे आ जाता है पिन कोड सेलेक्ट करने के लिए, आपको यहाँ पे अपना पिन कोड डाल देना है। फिर यहाँ पे जिनका आप आवेदन कर रहे हैं उनका यहाँ पे सेल्फ अटेस्टेड फोटो डाल देना है, अर्थात फोटो होगा तो उस पर सिग्नेचर करके और फोटो क्लिक करना और यहाँ पे फिल करना है। पर ध्यान दीजिएगा कि फ़ोटो का जो साइज होगा वो बीस के बी से ऊपर होना चाहिए, ठीक है। बीस के बी से नीचे का है तो यहाँ पे नहीं लेगा।
फिर यहाँ पे नीचे में देखेंगे आधार संख्या आ जाता है डालने के लिए, अर्थात आपको यहाँ पे आधार कार्ड नंबर डाल देना है। फिर यहाँ पे आ जाता है निवास का प्रकार क्या है, तो यहाँ पे अस्थाई है और अस्थाई है, आप जो एड्रेस डालना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करेंगे। हम यहाँ पे अस्थाई सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे आ जाता है आवेदन का उद्देश्य क्या है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए कि जो छात्र यहाँ पे प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पे लिखेंगे सरकारी नौकरियों में आवेदन हेतु, और नहीं तो बाकी लोग यहाँ पे अगर सरकारी योजनाओं का लाभ लेना चाहते हैं तो यहाँ पे लिखेंगे सरकारी योजनाओं का लाभ लेने हेतु। तो इस तरह से लिखेंगे तो आपका यहाँ पे आवेदन का उद्देश्य कंप्लीट हो जाएगा। फिर यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे सेल्फ अटेस्टेड अर्थात घोषणा ऑटोमेटिक सेलेक्ट आता है। अब यहाँ पे फाइनल में प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करते एक बार फिर से मैं ध्यान दिलाना चाहता हूँ कि यहाँ पे वर्ड वेरिफिकेशन को रिफ्रेश कर देना। इस पर जैसे क्लिक करेंगे देख सकते हैं यहाँ पे वर्ड वेरिफिकेशन रिफ्रेश हो जाएगा और इस सब डालकर प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। और जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं ओके करने का ऑप्शन आ जाए। अर्थात यहाँ पे आप ध्यान दीजिए कि यहाँ पे जो भी स्टेप करेंगे एक बार क्लिक करना है, अगर आप डबल क्लिक करते हैं तब भी एरर देखने को मिल जाता है। हम यहाँ पे ओके के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके पश्चात यहाँ पे देख सकते हैं आ जाता है ओटीपी फिल करने के लिए, अर्थात यहाँ पे आपने जो आधार कार्ड नंबर डाला है उस पर एक ओटीपी आएगा, उसको यहाँ पे फिल करके और वैलिडेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। वैलिडेट के ऑप्शन पर भी क्लिक करेंगे तो एक ही बार क्लिक करना है, डबल क्लिक करेंगे तब भी यहाँ पे आपका एरर देखने को मिलेगा। अर्थात एक बार क्लिक करके आपको वेट करना है। यहाँ पे देख सकते हैं आधार वेरीफाइड आ रहा है, हम ओके के ऑप्शन पर भी एक बार क्लिक करेंगे और जैसे क्लिक करेंगे इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अर्थात यहाँ पे आपने जो फॉर्म फिलअप किया है उसका पूरा प्रीव्यू देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कि कहीं पे कोई गलती तो नहीं है, यानी एक बार यहाँ पे आप पूरा ध्यान से देख लेंगे। यहाँ पे भी आठ मिनट का टाइम लिमिट रहता है अर्थात फाइनल सबमिट करने का। और जो अगर मान लेते हैं कहीं गलती है तो आप यहाँ पे देखेंगे एडिट करने का ऑप्शन आ रहा है। जैसे एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आप बैक पेज पर चले जाएंगे और वहाँ पे आपको क्या करना है, सुधार कर लेना है। और फिर से यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस पेज पर आ जाएंगे। लेकिन अगर आपका कोई गलती नहीं है तो यहाँ पे देखेंगे सबमिट का ऑप्शन का ऑप्शन आ जा रहा है, आप सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और जैसे क्लिक करेंगे इस तरह का ऑप्शन खुलकर आ जाएगा। अर्थात यहाँ पे फाइनल सबमिट हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं पूरा डिटेल्स में देखने को मिल जाता है। यहीं पे आपका आवेदन संख्या देखने को मिल जाता है। अब आपको नीचे की तरफ आएंगे तो इसका पूरा डिटेल्स और भी यहाँ पे जो फिल किया है वो देखने को मिल जाता है। अब इसको पीडीएफ में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे एक्सपोर्ट टू पीडीएफ के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पीडीएफ में देखने को मिल जाएगा। अब इस पीडीएफ को सेंड करने के लिए यहाँ पे ऊपर में देखेंगे जो थ्री डॉट का ऑप्शन दिया जा रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके पश्चात यहाँ पे आ जाता है सेंड फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना, अर्थात व्हाट्सएप पर शेयर करना हो तो सेंड फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है या ईमेल पर सेंड करना हो तो यहाँ से सेंड कर सकते हैं। और नहीं तो यहाँ पे अगर आपको डाउनलोड करना है तो डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करें या प्रिंट करना हो तो प्रिंट के ऑप्शन पर क्लिक करके प्रिंट कर सकते हैं। हम फिलहाल यहाँ पे सेंड फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और सेंड कर देंगे। और उसके पश्चात यहाँ पे बैक आएंगे, क्लोज के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और जैसे यहाँ पे क्लोज के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आप फिर से बैक पेज पर आ जाएंगे। अब इस आवेदन के स्टेटस ट्रैक करने के लिए आप नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पे देखेंगे नागरिक अनुभाग सेक्शन देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पे नागरिक अनुभाग सेक्शन में देखेंगे एक आ जाता है आवेदन की स्थिति देखें। आप यहाँ पे आवेदन की स्थिति देखें के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके पश्चात यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस खुलकर आएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है अर्थात रेफरेंस नंबर, और यहाँ पे जो आपको रेफरेंस नंबर मिला है उसको यहाँ पे डाल देंगे। फिर यहाँ पे आ जाता है एप्लीकेशन सबमिशन डेट सेलेक्ट करने के लिए, अर्थात जिस दिन आपने आवेदन सबमिट किया है उस डेट को डालेंगे। फिर यहाँ पे जो कैप्चा है इसको यहाँ पे फिल करके सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और जैसे यहाँ पे सबमिट कर देंगे उसके पश्चात नेक्स्ट पेज में दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, यस या नो। वहाँ पे नो करना है और जैसे ही नो करेंगे वहाँ पे आवेदन का स्टेटस देखने को मिल जाएगा। मैंने अभी जस्ट आवेदन किया है, इस वजह से यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। और वहाँ पे स्टेटस में अगर चारों स्टेप कंप्लीट दिखा रहा है उसके पश्चात आपको बैक आना है फिर से और यहाँ पे देखेंगे जो आवेदन की स्थिति देखिए के ऑप्शन है उसके जस्ट नीचे में सर्टिफिकेट डाउनलोड करें का ऑप्शन है। आप यहाँ पे सर्टिफिकेट डाउनलोड करें के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और उसके पश्चात यहाँ पे उस एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर को डाल देना। फिर यहाँ पे जिनका आपने आवेदन किया उसका नाम इंग्लिश में लिखेंगे, फिर डाउनलोड सर्टिफिकेट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं यहाँ पे देख सकते हैं लिख रहा है डेटा नॉट फाउंड, अर्थात यहाँ पे मैंने जस्ट किया इस वजह से नहीं देखने को मिल जाएगा। अर्थात जैसे ही आपका सर्टिफिकेट बन जाएगा उसके पश्चात यहाँ डाउनलोड सर्टिफिकेट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप निवास प्रमाण पत्र अर्थात यहाँ पे आवासीय प्रमाण पत्र का ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आशा करते हैं वीडियो पसंद आएगा और ऐसे वीडियो के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तब तक मिलते हैं फिर किसी इंटरेस्टिंग और धमाकेदार वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।